अगर आपके फोन में पर्सनल लोन एप्स मौजूद है तो 31 मई से पहले एप्स के डेटा स्टोर कर लीजिए, वरना आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। आखिर क्या है पूरी खबर, आइए देखते हैं।
गूगल ने ऑनलाइन कर्ज देने वाले ऐप्स को प्रतिबंधित करने का ऐलान किया है। गूगल की नई फाइनेंशियल सर्विस पॉलिसी को जारी कर दिया गया है। यह पॉलिसी 31 मई 2023 से देश भर में लागू हो जाएगी। ऐसे में अगर आपके फोन में कर्ज देने यानी लेंडिंग एप्स मौजूद है, जिससे आपका पर्सनल डेटा सुरक्षित है, तो बेहतर होगा कि आप इस डेटा को डिलीट कर दें या फिर 31 मई से पहले डेटा को सुरक्षित कर लें, वरना आपका पर्सनल डेटा 31 मई के बाद डिलीट हो जाएगा। दरअसल ऑनलाइन लोन देने वाले ऐप्स पर लंबे वक्त से फर्जीवाड़े करने के आरोप लग रहे हैं, जिसे लेकर केंद्र सरकार काफी सख्त हो गई है। साथ ही लोन देने वाले ऐप्स पर कर्ज देने वालों को प्रताड़ित करने के भी आरोप लग रहे हैं। ऐसे में गूगल की ओर से कर्ज देने वाले ऐप्स को लिमिटेड कर दिया गया है। इसके अलावा लोन देने वाले ऐप्स पर यूजर्स का संवेदनशील डेटा जैसे कॉन्टैक्ट, फोटो की जानकारी चोरी करने के भी आरोप लगे हैं। इसलिए गूगल की ओर से ऐसे ऐप्स के लिए पर्सनल लोन पॉलिसी अपडेट जारी किया है, जिससे प्ले स्टोर पर लेंडिंग ऐप को प्रतिबंधित किया जा सकेगा। इस पॉलिसी अपडेट के बाद ऐप्स यूजर्स के एक्सटर्नल स्टोरेज से फोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट, लोकेशन और कॉल लॉग का एक्सेस नहीं कर पाएंगे। बता दें कि मोबाइल ऐप से कर्ज लेने वालों की शिकायत है कि उन्हें कर्ज के नाम पर बेवजह परेशान किया जाता है। कर्ज वसूली वाले एजेंट गलत तरीके से उनकी फोटो कंटेंट का इस्तेमाल करते हैं। Bureau report, GSTV.